Hello friends, this is me Gargi और आप देख रहे हैं Shreshth Bharat. Bachchan परिवार इस समय काफी सुर्खियों में बना हुआ है क्योंकि अभिषेक और ऐश्वर्या को लेकर लगातार खबरें आ रही हैं कि इनके बीच सब कुछ ठीक ठाक नहीं है, तो कभी खबरें आती हैं कि सब ठीक है। इस बीच ऐश को लेकर एक खबर सामने आ रही है जिसको जानकर आप चौंक जाएंगे। दरअसल ऐश न खान और ना ही बच्चन परिवार की बहू बनती अगर इस एक्टर संग इनका सब कुछ ठीक होता। Aishwarya Rai और Abhishek Bachchan ने अप्रैल दो हज़ार सात में शादी की थी। दोनों के बीच बेशुमार प्यार देखकर फैंस भी उन्हें एक आइडियल कपल मानते हैं। लेकिन अब एज पर the reports इस कपल के बीच सब कुछ ठीक नहीं है और दोनों तलाक लेकर अलग होने वाले हैं। तो इसी बीच ऐश के उस प्यार से आपको मिलवाते हैं जिसे कभी वो बेहद प्यार करती थी और शादी भी करने वाली थी, लेकिन फिर कुछ ऐसा हुआ कि एक्ट्रेस उस एक्टर की वाइफ नहीं बन पाई। सब ये जानते हैं कि एक्ट्रेस ने अभिषेक के साथ शादी से पहले इंडस्ट्री के दो एक्टर को डेट किया था, जिनमें पहला नाम है salman khan का। दोनों की लव स्टोरी फेरी टेल वाली थी जिसे फैंस भी खूब पसंद करते थे, लेकिन कहा जाता है कि सलमान का पॉजिटिव बर्ताव ही इन दोनों का रिश्ता टूटने की वजह बना। वहीं सलमान से अलग होने के बाद Aishwarya Rai और vivek oberoi की मुलाकात हुई। दोनों ने एक साथ साल दो हज़ार चार में आई फिल्म क्यों हो गया ना में काम किया था। इसी फिल्म में दोनों का प्यार परवान चढ़ा और एक दूसरे को डेट करने लगे। दोनों के बीच सब कुछ अच्छा चल रहा था, लेकिन जब इस बात की भनक सलमान को लगी तो उन्होंने खूब बवाल मचा दिया। salman khan की Aishwarya Rai को लेकर विवेक से काफी फाइट भी हुई थी। इसका खुलासा विवेक ने खुद एक इंटरव्यू के दौरान किया था, जिसकी वजह से ऐश और विवेक का रिश्ता भी टूट गया और दोनों की बात शादी तक नहीं पहुंची। अगर ये सब ना हुआ होता तो ऐश्वर्या आज शायद विवेक के परिवार की बहू होती। तो वहीं ऐश्वर्या की लाइफ में आए अभिषेक। इन दोनों की लव स्टोरी धूम टू के सेट पर शुरू हुई थी। फिर एक्टर ने फिल्म गुरु के सेट पर ऐश को शादी के लिए प्रपोज कर दिया था, पर अब इन दोनों की जोड़ी को लग गई है नजर। दरअसल जब से अनंत राधिका की शादी में बच्चन परिवार के साथ ऐश नहीं दिखी, तभी से इस बात को हवा मिली कि Aishwarya Rai और Abhishek Bachchan होंगे अलग। क्या लगता है आपको? कमेंट करके जरूर बताइए। बाकी ऐसे अपडेटेड न्यूज के लिए तुरंत सब्सक्राइब कीजिए Shreshth Bharat को।
Shreshth Bharat पर खबरों से जुड़े रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब और लाइक करें, बेल आइकन दबाएं और देखते रहें Shreshth Bharat.